अपर ये शूदा मैया हेलो एब्रीवन मैं हूँ अर्चिना और आप सभी लोगों का स्वागत है सिंपल लिविंग एंड कुकिंग इंडियन मॉम इन यूएसे में आज है क्रिष्न जन्मास्टमी तो आप सभी लोगों को क्रिष्न जन्मास्टमी की हार्दिक सुपकाम नाए आज होप आप सब लोग अच्छे होंगे आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि हम यहां पर कैसे फेस्टिवल मनाते हैं कि हमने यहां पर कैसे क्रिष्न जन्मास्टमी मनाई हम लोग यहां पर भी सारे फेस्टिवल बनाते हैं तो मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करने वाली हूँ आज कृष्ण जनमास्टिमी का व्लॉग तो प्लीज यह व्लॉग फूरा देखिएगा तो शुरुवात करते हैं सुबह से तो अभी हम लोग जाने वाले हैं टैंपल अगर अरुन को टाइम मिलेगा तो हम टैंपल जाएंगे क्योंकि आज वर्किंग डे हैं तो मैं आप लोगों को भी दिखाऊंगी यहां का टैंपल तिन की सुरुवात करते हैं तुल्सी को जल चड़ा कर तो मैंने यहां पर तुल्सी को जल चड़ा लिया है चोटी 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 गया चोटे चोटे ग्वाल चोटी चोटी सुमेरो मदने गपाल मैंने पूजा की सारी तैयारी कर ली हैं और मैंने बनाए हैं पिजरी के लड़ू और कुछ ताजे फूल लेकर आई हूँ और कुछ फल रखे हुए हैं और पंचामरित बनाया हुआ है ये सुबह की पूजा के लिए मैंने ये सब रखा हुआ है मुझे बहुत जादा नहीं बता है जितना पता है उतना सब मैं करने की कोशिस करती हूँ क्योंकि इंडिया में फैस्टिवल की तो कुछ अलग बात होती है पर यहां पर भी मैं पूरी कोशिस करती हूँ कि जितना कर सकूँ वो सब करूँ और मैंने मंदिर भी थोड़ा बहुत कर रात को ही सजा लिया था आरती कैसे लेते बिटा हम लोगों की पूजा हो चुकी है घर में और अब हम लोग जा रहे हैं मंदिर तो यह मंदिर हमारे घर से 20 या 25 मिनट ही दूर है और यह है यहां का हिंदू टैंपिल तो इसके अंदर फोटो और वीडियो लेना एलाव नहीं है मंदिर के अंदर इस तरफ शूर्ज रखने के लिए सूरेक्स और स्वेटर जैकेट रखने के लिए हैंगर्स हैं और दूसरी तरफ हैंड वाश और पैर धोने के लिए पानी है हम मंदिर से वापस आ चुके हैं घर और अब मैं करूंगी आहान का फोटो शूट मैंने आहान के लिए थाली बना तो ली है लेकिन अब देखते हैं आहन क्रिष्णा बनता है कि नहीं बनता है अब यह हमारी सुबै की पूजा हो गई है अब हम आहान को बनाएंगे क्रिष्णा है ना आना बनेगा क्रिष्णा आना के मूट पर डिपन करता है आना बन भी सकता नहीं भी बन सकता है अगर बनेगा तो अच्छी वात है, नहीं बनेगा, तो भी अच्छी वात है, है ना, ना, बनेगा कृष्णा, या, तैंक यू, जले फिर, कृष्णा बने, अब मैं पहना रही हूँ, आहान को दोती, क्योंकि मैंने इस बार उसके लिए कृष्ण जी के कपड़े नहीं मंगा और पॉपकॉर्न की माला और पॉपकॉर्न की ब्रेसलेट बना ली है, यहां पर यही छोटी-छोटी चीजे होती हैं, जो इंडिया की बहुत याद लाती है, फेस्टिबल के टाइम पर, क्योंकि इतनी ज़्यादा चहल पहल नहीं होती है यहां पर, और वैसे नहीं हो पात और यहांय होपीं होती है यह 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 अव और यह – ईम्याद Cameron, क्यूसक्याक ताइम प्यूस, में ऑनी वहां। यह इस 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 इन फ्लावर किलर पिंक okay I don't have pink you have every color I see what's this color this color this is red it's pink red pink is this one it's pink also like pink red is this one सारा काम हो चुका है अहन का फोटो शूट भी हो गया है हम मंदिर से भी आ गये हैं तो अभी मैं आई हूँ kitchen में डिनर की preparation करने के लिए तो क्योंकि आज तो बिना प्यास lesson के बनेगा तो easy हो जाएगा बनाना लेकिन मैं अभी से थूड़ी थूड़ी तैयारी कर लेती हूँ कि क्या क्या बनाना है क्योंकि आहान अभी टीबी रेख रहा है वरना वो बहुत पर बड़े बनाने के लिए मैं सबसे पहले butter milk बनाओंगी तो मैंने यहाँ पर एक कप में milk लिया है जिसमें मैं lemon एट कर दूँगी lemon और milk को mix करने के बाद मैं इसे 40 seconds के लिए microwave कर लोंगी 40-second microwave करने के बाद हम इसे थोड़ी देर ऐसे ही रहने देंगे तब तक मैं अपना पोहा धो लेती हूँ मैंने एक बोल पोहा लिया है और मैं इसे वाश कर लूँगी मैंने पोहा वाश कर लिया है और आप मैं इसे एक बोल में ट्रांसपर कर लूँगी और इसमें मैं जो बटर मिल्क बनाया था वो एड़ कर लूँगी और इसको हम ऐसे ही रेस्ट करने के लिए रख देंगे और मेरा आया है पार्टसल मेसी से मुझे मिल गया जनमास्टमी का गिफ्ट मैं आप लोगों को भी दिखाती हूँ क्या है इसके अंदर मैंने कुछ दिन पहले मैं इसी स्टोर से केलविन का पर्स ओर्डर किया था और वो आज जाके आया है तो मैं आप लोगों को दिखा है इसका ओरिजनल प्राइज है 98 डॉलर मिलब साड़े साथ अजार रुपे और यह जो मुझे पढ़ा है 58.80 मिलब 59 डॉलर बिना टैक्स के और टैक्स के साथ 65 तक पढ़ा होगा पांच जार रुपे का पढ़ा है पुरा 40 परसेंट ओफ के ब एक बड़ा पॉकेट है अंदर से और इसके साइट से दो छोटे छोटे पॉकेट है और एक चेन वाला पॉकेट भी है तो अच्छा है ऐसे यह साइट पर्स है और मैं बहुत दिन से इसका वेट कर रही थी तो फाइनली यह आज जन्मास्टिमी के दिन पहुचा है और यह यह बहुत ही अच्छी डील थी कि थाई हजार रुपे बच गए मेरे साड़े साथ हचार का पड़ता तो अभी मझे पांच जार का पड़िया है तो या इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता अभी तीन बज गए है और अहान का सोने का टाइम हो चुका है तो मैं उसको सुला लेती हूं पहले उसके बाद मैं आपसे फिर मिलती हूं कीचन में अहान चलो स्विच ओफ टीवी बेटा ले स्गो ताइम टो स्लीप इस टायम टूसलीप एलगे साम को चलो फटा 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 बंद करो टीवी बेटा जलदी बंकरो फटा फट बंकरो बेटा टीवी ममा क्या कह रही आप सुनते नहीं हो ममो की बाठ लोग देख रहे हैं तिरको अगर बैड मैनर करेगा तो सब बोलेंगे आहान is bad boy so behave properly otherwise everyone will say you are a bad boy अहान सो गया है तो मैं फटाफट से अपना डिनर बना लेती हूँ मैंने जो पोहा सो करने के लिए रखा था उसमें मैं एक अप सूजी आड़ कर ली है और अब मैं इन दोनों को mix करके थोड़ी देर के लिए ऐसे ही रहने दूंगे और सबजी मैं बनाने वाली हूँ दही आलू की तो मैंने आलू बॉयल कर ली है मैं इने छील लेती हूँ फटाफट से और मैं टमाटर की जगे टमाटर प्योरी का यूज करती हूँ केन वाली और इस केन ओपनर से केन खुलना बहुत एजी हो जाता है वरना केन खुलने में बहुत दिकत आती है दही आलू बनाने के लिए मैंने एक पैन को हीट में रखा है और मैंने ऑईल डाल के लोइस में थोड़ा सा जीरा और फट्ली से हेंग डाल दी है मैंने धो हरी मिर्ज भी काती थी वो भी मैं इसमें डाल दूँ गी अगर मैं मसाले डारिक डालूंगी तो वो जल जाएंगे क्यूंकि प्याज नहीं डालना है तो मैं मसालों को पहले पानी में बीगो लेती हूँ मैंने नमक लिया है हाप टे स्पून फल्दी पाउडर, हाप टे स्पून रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा नमक लिया है मसाला पकने के बाद मैंने इसमें दही डाल दी है मैं दही को लगातार चलाती रहूंगी नहीं तो दही फट जाएगी दही मसाले के साथ अच्छे से पक गई है तो मैं ने इसमें थोड़ा सा गरब मसाला डाल दिया है और उसके बाद मैंने बॉयल के हुए जो आलू है वो भी इसमें डाल दिये है मैंने आलू को मैस नहीं किया है बस छोटे छोटे टुकडों में तोड़ दिया है आलू मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो गए हैं तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी ताकि जो हमारी सबजी है वो सूखी सूखी ना हो और सबजी में थोड़ी ग्रेवी भी हो सबजी में बॉयल आ चुका है अब वो अच्छे से बन गई है तो मैं इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी एड़ कर लूँगी क्योंकि कसूरी मेथी डालने से जो सबजी की खुश्बू होती है बहुत अच्छी आती है उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है कसूरी मेथी को हमेशा जब सबजी बन जाए उसके बाद ही डाले दूसरा मैं बनाने वाले हूँ दही भिंडी क्योंकि क्रिस्न जी को दूद वाले आइटम ही ज़्यादा बसंते हैं मेरे पास यहाँ पर मक्षन तो नहीं है इसलिए मैंने सारे जितने भी आइटम मैं बनाने वाले हूँ दही बिंडी बनाने के लिए मैं पहले बिंडी को ओयल में फ्राय करके निकाल लूँगी और मैंने यहां पर एक पैन रखा है फिर से जिसमें मैंने कुछ खड़े मसाले डाल दिये हैं और इसके बाद मैं नॉर्मल बिंडी में जो मसाले पढ़ते हैं तर्मरीक पाउडर, कुरियंडर पाउडर, रेड चिली पाउडर और सॉल डाल दूँगी और इन मसालों को अच्छे से पका लूँगी जब मसाले अच्छे से पक जाएंगे तो उसके बाद मैं इसमें जो मैंने दही फेट कर रखी थी वो डाल दूँगी और दही को डालने के बद लगातार हिलाते रहना है बनना जो दही है वो फट जाएगी और अब मैं बनाने वाली हूँ मतर पनीर क्योंकि आहान को पनीर बहुत पसंद है इसलिए मैं जो बना रही हूँ मतर पनीर बना रही हूँ मैंने पनीर को क्यूब में काट लिया है यहां पर आधी पनीर को और आधी पनीर मैंने ऐसे ही रखी है क्योंकि बहुत और यह जो बचा हुआ पनीर है अगर हम इसको ऐसे ही फ्रीज में रख देते हैं तो यह साइट से टाइट हो जाता है तो इसलिए हम इसमें मैं इसमें जो कॉनर जो कटे हुए कॉनर होते हैं वो इससे टाइट नहीं होते हैं और पनीर सौफ ही रहती है तो इसको ऐसे पैक करके रख लूँगी तो यह टाइट नहीं होगी मैं मतार पनीर के मसाले की रेसिपी शूट नहीं कर पाई क्यूंकि अहाँ नूट गया था और मीठे में मैं रही हूं सेवयां सेवयां बनाने के लिए मैं उसको पहले घी में रोस्ट कर लूँगी मैं अल्रेडी रोस्टिर सेवयां यूज कर रही हूं लेकिन इसको एक बार फिर से घी में रोस्ट करने से इसका टेस्ट और अच्छा आएगा तो मैं इससे एक और बार रोस्ट कर र गर्चिली पावडर, सॉल्ट, थोड़ी सी हेंग, गरम मसाला, और उसमें एक हरी मिर्च काट ली है, मैंने मिक्षर को मसल कर उसका डो बना दिया है, जैसे रोटी बनाने के लिए बनाते हैं, और इस तरफ मेरी सिवरी भी बन कर तैयार है, तो मैं इसको थिक करने के लिए, इ बन कर तैयार है, अब मैं बना रही हूँ भोग के लिए पिंजरी, तो मैंने एक पैन में घी गरम कर दिया है, और उसमें थोड़ा सा आटा मिला लिया है, मैं आटे को घी के साथ लोग फ्लेम पर रोस्त कर लूँगी, हाई फ्लेम पर आटा जल जाएगा, और जब आटा र पारी है, राइस की, तो मैंने राइस बॉइल करके रख लिये थे, और अब मैंने एक पैन रखा है, जिसमें मैं आइल डार कर जीरा डाल दिया है, मैंने थोड़ा सा, और इसके बाद मैं थोड़ा सा पीनट डाल दूंगी, तो कि मैं पीनट राइस बनाने वाली हूँ, मैं इसी तरह से सारे वड़े बना कर रख लिये हैं मैंने अब मैं एक एक करके वड़ों को ओल में फ्राइ कर रही हूँ और जो वड़े हैं बहुत ही अच्छे से फ्राइ हो रहे हैं और बहुत अच्छे लग रहे हैं तो बटर मिल्क वड़े बन कर तयार हैं और अब मैं बना रही हूँ, पालक पूरी तो ये भी बन गई है, बहुत लेट हो गई थी तो मैंने पूरी रेसिपी सूट नहीं करी है इसकी, डीनर का सारा काम हो चुका है, तो अब मेरे पास छोटे वाले कृष्ण भगवान जी नहीं है, जिनको की नहलाते हैं, तो मैं आटे के कृष्ण भगवान जी भी बन गए हैं और पूजा का टाइम भी हो चुका है, तो हम लोग पूजा कर लेते हैं पहले हम लोगों की पूजा हो चुकी है, तो अब डीनर का टाइम है, क्योंकि हम दोनों का ही फास था और बहुत लेट हो चुकी है, तो मुझे जितना आता था, मैंने वही सब किया है, अगर पूजा में मुझसे कोई गलती हुई हो तो मुझे माफ करना आप लोग मैंने पूरी कोशिस करी थी, कि मैं जितना कर सकूँ अच्छे से करूँ, और आहान दुबारा से हम लोगों के साथ खाना खा रहा है, क्योंकि उसने भी दिन में अच्छे से खाना नहीं खाया था आई होप आप लोगों को ये व्लॉग अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब माई चैनल झाल गादा ले आप लेका लगों के साथ लाइक, बतबहा है और सब्सक्राइब अच्छाएब, आप लुखा है कि ँटखा है तो बाद़ के सांचा है